सो गाइस यार इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप लोगों ने ATm कार्ड या फिर डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई किया था और ATm कार्ड या डेबिट कार्ड का डिस्पैच का ATM dispatch होने का मैसेज आ चुका है, लेकिन अभी तक ATm कार्ड नहीं आया है और ATM dispatch का मैसेज आए हुए काफ़ी दिन हो गए, करीबन पंद्रह से बीस दिन या दो महीना तीन महीना हो गए, लेकिन अभी तक आप लोग को ATM कार्ड या डेबिट कार्ड नहीं मिला है, जबकि डिस्पैच का एसएमएस काफ़ी पहले आया है। तो क्या प्रॉब्लम है और कैसे आप लोग अपना ATM card find out करोगे, क्या कंप्लीट आप लोग को डिटेल से बताने वाले हैं। जो भी आप लोग के मन में डाउट होगा सारा डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। तो आप लोगों को इस वीडियो को पूरा देखना होगा जिससे आप लोगों को सही चीज़ें और सटीक जानकारी मिल सके। तो है गाइस, स्वागत है सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कि बैंक के ऊपर भी डिपेंड होता है, ठीक है। कोई कोई बैंक में ऐसा होता है कि ATM कार्ड का डिस्पैच का एसएमएस आ जाता है और उसके बाद करीबन 10 से 15 दिन के अंदर में ही ATM कार्ड मिल जाता है। लेकिन कभी-कभी इनकेस ऐसा हो जाता है हम लोग के पास कि ATM कार्ड का डिस्पैच का मैसेज तो मान लीजिए आ गया, लेकिन ATM कार्ड आने में करीबन दो महीने तीन महीने चार महीने समय लगते हैं। कभी-कभी तो ATM कार्ड आता ही नहीं है, पाँचों महीना तक समय लग जाता है, ठीक है। तो ऐसे में आप लोग का ATM कार्ड कहाँ पर फंस फंस सकता है, कहाँ पर मे भी हो सकता है आप लोग को ATM कार्ड, और कहाँ से आप लोग को फाइंड आउट करना है। तो देखिए ऐसे केस में अगर मान लीजिए आपके पास ATM कार्ड का डिस्पैच का मैसेज मान लीजिए दो महीना पहले आया है, ठीक है, और अभी तक आप लोग को ATM कार्ड नहीं मिला है, तो देखिए इसका मतलब ये हो सकता है कि अगर आप लोगों ने अपने ATM कार्ड के लिए अपने होम ब्रांच में पता नहीं किया है, ठीक है, क्योंकि देखिए ATM कार्ड डिस्पैच होने के बाद बहुत ऐसे केस होते हैं कि आप लोग का ATM card simply bank के होम ब्रांच में चला जाता है, ठीक है। क्योंकि देखो जो डाकिया लोग होते हैं, जो डाकिया पोस्टमैन भाई लोग होते हैं, वो लोग डायरेक्टली आप लोग को ATM कार्ड प्रोवाइड नहीं करते हैं। तो लोग क्या करते हैं कि जब उन लोग के पास ATM कार्ड आता है तो ATM कार्ड वो लोग ले आकर के बैंक में दे, दे देते हैं, ठीक। लेकिन ऐसे में हम लोग ATM कार्ड का इंतजार करते रह जाते हैं कि अब आएगा पोस्टमैन लेकर के, अब आएगा पोस्टमैन लेकर के, लेकिन पोस्टमैन तो लेकर के आता ही नहीं, क्योंकि वो तो ले जाकर के बैंक में जमा कर दिया है ना, और हम लोग बैंक में जाते नहीं चेक करने। और मान लीजिए कि सपोज अगर बैंक में जाते भी हैं चेक करने, ठीक है, तो वहाँ पर किसी दूसरे तीसरे एम्प्लॉय से पूछते हैं, ठीक है, नहीं मतलब ATM कार्ड कहाँ है, ATM कार्ड मैंने अप्लाई किया था नहीं आया है, ठीक है। तो ऐसे में जिसको कुछ पता नहीं रहता है ना, वो लोग कह देते हैं कि ATM कार्ड नहीं आया है, या फिर ये वो फलां टेकन करके भेज देते हैं आपको वापस कि नहीं ATM कार्ड यहाँ पर नहीं आया है। लेकिन बेसिकली आप लोग को बात करना है सही से सही एम्प्लॉय को वहाँ पर चूज करना है कि कौन सा एम्प्लॉय आप लोग को बताएगा, ठीक है, कि ATM कार्ड जो बाहर से यानी कि पोस्ट ऑफिस से आता है वो कहाँ पर रखा जाता है, रजिस्टर कहाँ पर मेंटेन किया जाता है, जिससे आप लोग अपना ATM कार्ड पा सको, ठीक है। बस यही आप लोग को काम करना है। और एक चीज़ और कि अगर मान लीजिए आपके पास ATM डिस्पैच का एसएमएस आ गया, ठीक है, अगर मान लीजिए आज आपके पास ATM डिस्पैच का एसएमएस आ गया, तो आप लोग समझ लो कि दो तीन दिन के अंदर में ही आप लोग अपने पोस्टमैन से कांटेक्ट करो, ठीक है। देखो हर एक जो आप लोग के पास जो डेबिट कार्ड आता है उस पर मोबाइल नंबर नहीं लिखा होता है, और मान लीजिए मोबाइल नंबर भी अगर लिखा रहता है ना, तो वो जो पोस्टमैन लोग होते हैं वो लोग कॉल बहुत कम करते हैं, ठीक है। तो करीबन दो से तीन दिन के अंदर में ही डिस्पैच एसएमएस आने के दो तीन दिन के अंदर में ही अपने अपने पोस्टमैन से जाकर के जरूर कॉन्टेक्ट करो कि नहीं भाई साहब इस नाम से एक पार्सल आएगा, ठीक है, ये इस नाम से आएगा और इतने तारीख के अंदर में आ जाएगा, तो आप हमें प्रोवाइड कर दीजिएगा, ठीक है। आप लोग उनसे ये भी बोल दीजिएगा, ठीक है, जिससे ये होगा कि वो अगर उनके पास आता है तो आपको प्रोवाइड कर देंगे। और इन केस ऐसा भी होता है कभी-कभी कि पोस्टमैन लोग क्या करते हैं कि आपके नाम से ATm card आया, आपको अगर वो लोग नहीं जानते हैं तो वो लोग उसी ATm card को दोबारा से अनडिलीवर कर देते हैं, मतलब अनडिलीवर कर, डिलीवर करके रिटर्न कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसे में आप लोग के पास अगर मान लीजिए एटीएम डिस्पैच का अगर एसएमएस आता है तो तुरंत जाकर के अपने पोस्टमैन से मिलिए, और करीबन काफ़ी दिन हो चुके हैं ATm card का डिस्पैच का एसएमएस आए हुए, तो आप लोग अपने बैंक में जाकर के जरूर चेकआउट कीजिए। तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलता है फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।